Hey guys welcome back to my channel BeautyDOLL. मैं हूं डॉली। तो गाइस कैसे हैं आप लोग? आई होप सो कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे गाइस। तो गाइस यहाँ पर मैं आपको कुछ दिखाने के लिए ले जा रही हूँ छत पर, क्योंकि जैसे ही मैं सो के उठी और मैंने बाहर का नज़ारा देखा ना, तो मैं एकदम घबरा गई थी <laughs> क्योंकि आप देख सकते हैं इतना फॉग था गाइस, इतना फॉग था कि देखते ही मुझको बहुत ज़्यादा सर्दी लगने लग गई थी। और मैं उठ गई थी सात बजे, और सात बजे का ये समय है और आप देख सकते हैं कि बिल्कुल आसपास कुछ भी नहीं दिख रहा था। और कल जो है बहुत कड़ाके वाली धूप निकली थी, अगर आपने मेरे ब्लॉग में देखा होगा तो बहुत तेज़ धूप थी। और आज तो वाकई में बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि मौसम खुलेगा कि नहीं। तो सबसे पहले तो मैं आपको, आज है संक्रांति गाइस, तो उसकी मैं देती हूँ आप सब लोगों को मेरी तरफ खूब सारी बधाइयाँ और हैप्पी मकर संक्रांति और हैप्पी खिचड़ी। तो गाइस यहाँ पर जैसे ही मैं छत पे आई ना, तो मैंने देखा बहुत सारा कोहरा है और आप देख सकते हैं कि पेड़ पौधों से जो पानी है वो टपक रहा था और बहुत ही अच्छा भी लग रहा था, मतलब बहुत अच्छा नज़ारा भी लग रहा था। और सर्दी तो मुझे इतनी लग रही थी कि मेरे को एकदम कपकपी टाइप की छूट रही थी। और आप देख सकते हैं कितना सुंदर फूल जो है आ, मेरे गमले में खिला हुआ था, बहुत ही सुंदर था और बहुत ज़्यादा वो बड़ा हो गया था, देख के अच्छा लग रहा था। और यहाँ पर आप मेरी हालत देख सकते हैं, सर्दी की वजह से बिल्कुल ऐसी, मतलब ऐसा लग रहा था कि मैं यहाँ पर सुकड़ जाऊँगी। तो मैं आ गई थी जल्दी से नीचे और मैंने झाड़ू पोछा साफ़ सफाई कर ही ली थी। बस मुझे जाना था आज डुबकी लेने, मतलब नहाने, क्योंकि संक्रांति के दिन हम लोग लेते हैं तिल के पानी से डुबकी, मतलब तिल डाल लेते हैं बाल्टी में जिसमें नहाते हैं और उसके बाद उसी पानी से नहा लेते हैं, तो उसको हम लोग डुबकी बोलते हैं। और वैसे नदी वगैरह में तो हम लोग जा ही नहीं पाते हैं, वरना बहुत लोग नदी में डुबकी लेने के लिए जाते हैं, तो वो है। लेकिन बस ये कोशिश ये रहती है संक्रांति के दिन की सुबह से जल्दी काम करके नहा धो लिया जाए। और यहाँ पर मैं भी नहा के आ गई थी, मेरी सासू माँ भी नहा के आ गई थी, तो उन्हें थोड़ी सी पूजा वगैरह करनी थी, जो भी करना था तो सामान मैं ले आई थी और जो भी लड्डू वगैरह से पूजा करनी थी। और यहाँ पर मम्मी जला रही हैं आग, क्योंकि जो हवन होता है शायद उसी में उन्हें पूजा करनी है, तो वही उसी की तैयारी कर रही थी। तो जैसे यहाँ पर आग जो है कंडी में लगा दी थी, कंडा बोलते हैं, कंडी बोल सकते हो, कुछ भी बोल सकते हो। तो यहाँ पर वही सारी चीज़ें उन्होंने रेडी कर ली थी और फिर हम लोगों ने छत पे ही इसको रख लिया था और छत पे ही पूजा करनी स्टार्ट कर दी थी। नीचे हम लोग नहीं ले गए थे।
तो गाइस यहाँ पर सास बहू हम दोनों ही बैठ गए थे और जैसे मम्मी करती जा रही थी वैसे ही मैंने कर दी थी। वैसे हम लोगों के यहाँ मतलब मेरे मायके में संक्रांति की पूजा इस टाइप से नहीं होती है, पर शादी के बाद तो हमें अपने ससुराल के अकॉर्डिंग ही काम करने होते हैं। तो यहाँ पर मम्मी जैसा करती जा रही थी, जैसा बताती जा रही थी, वैसे ही मैं करती जा रही थी। तो हम लोगों ने यहीं पर छत पे ही बैठ के कर दी थी पूजा और सर्दी बहुत ज़्यादा लग रही थी तो और छोटा वाला आप देख सकते हैं ऐसे ही पीछे से हम लोगों के चला आया था, वो सो के उठा होगा। तो उसको कहीं पे हम लोग नज़र नहीं आ रहे थे तो उसको जो भी लगाओ कि हम छत पे हैं तो इसलिए वो आ गया था छत पे। तो हम लोग जल्दी से पूजा करके आ गए थे नीचे। और यहाँ पर मैंने दोनों बच्चों को कर दिया था नहला धुला के रेडी, क्योंकि गाइस आज मुझे जाना था त्यौहार मनाने अपने मायके। और वैसे मेरा बिल्कुल भी विचार नहीं था क्योंकि मैंने आपको पिछले ब्लॉग में बताया ही था कि मुझे थोड़ा सा काम था, पर पास में मायका हो और त्यौहार के दिन मैं ना जाऊँ तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। और बुलाने की बात की जाए तो गाइस सभी लोगों ने बुलाया मुझे, सो वैसे ही फ़ोन करना स्टार्ट कर दिए थे और भाई मेरा लेने भी आ गया था। तो इस चक्कर में फिर मुझे आना ही पड़ा और मैं फिर भाई के साथ आ गई थी। और यहाँ पर सब लोग एक दूसरे का आशीर्वाद लेने लग गए थे, क्योंकि हमारे यहाँ जब भी कोई त्यौहार होता है ना तो बुज़ुर्गों का आशीर्वाद हम सभी लोग एक दूसरे से ले लेते हैं। और यहाँ पर जैसे ही मैं घर पे आई तो सभी लोग बहुत ज़्यादा खुश हो गए थे, क्योंकि मेरा बिल्कुल भी आने का विचार नहीं था और मैं बिल्कुल मना ही कर रही थी इस बार, पर मम्मी की जिद के आगे और भाइयों की वजह से फिर मुझे आना ही पड़ा। तो मैंने कहा कि चलो रुकने के पर्पज़ से नहीं जाती हूँ तो कम से कम ऐसा है कि सुबह चली जाऊँगी तो शाम को आ ही जाऊँगी। तो इस चक्कर में फिर मैं आई गई थी और वैसे भी आते आते मुझे ग्यारह बारह बज ही गया था। और यहाँ पर भी मैंने सबसे मिला और सबको मुबारकबाद दी। और वैसे भी जब सब लोग इकट्ठे होते हैं ना त्यौहार के दिन तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और वैसे भी आज के दिन जो मकर संक्रांति होती है ना, उसमें शादीशुदा लड़कियाँ अपने घर जाती ही हैं। आप लोगों ने मेरे पिछले ब्लॉग में ये भी देखा होगा कि जो मेरी भाभी हैं वो तो अपने मायके चली गई हैं और ये छोटी वाली भाभी है तो ये अभी कुछ दिन पहले ही आई है, तो इस चक्कर में ये नहीं गई। लेकिन वैसे ज़्यादातर हम सभी लोग चले जाते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं बड़ा खुश हो रहा था अपनी वॉच को देख के, क्योंकि इसमें लाइट जलती है तो इसने बहुत दिन बाद पहनी थी तो बड़ा खुश था। <laughs> और बच्चे इन्हीं छोटी छोटी चीज़ों से बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं। और फिर जैसे ही मैं गाइस आई, फिर तो इन लोगों ने इतने मन से आप देख सकते हैं कि भजिए बन रहे हैं और ये मूंग की दाल के मंगौड़े हैं जो कि मेरे फेवरेट हैं। और इनमें एक ख़ास बात ये भी थी गाइस, क्योंकि हम लोग जब भी बनाते हैं तो हमेशा मिक्सी से ही बनाते हैं पीस कर, लेकिन ये जो भजिए बन रहे थे, भजिए नहीं बोलते इनको, मतलब मंगौड़े बोलते हैं, ये जो मंगौड़े बन रहे थे ये गाइस बने हैं सिलबट्टे पे पीस के। तो मुझे बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट थी इनको खाने की, क्योंकि बहुत टेस्टी लगते हैं सिलबट्टे पे जब बनाओ। तो मुझे और ज़्यादा मन करने लग गया था जैसे ही बना रही थी गर्मा गर्म।
खाने के लिए। तो मुझे ऐसा लग रहा था कि बस जल्दी से अब मुझे खाना है, क्योंकि मैं सिर्फ़ चाय पी के आई थी अपने घर से, क्योंकि लोगों ने मना कर दिया था कि कुछ भी खा के नहीं आना है, जो कुछ खाना है सब इधर ही खाना है। तो इसलिए फिर घर पे कुछ मैंने बनाया नहीं था, सीधे चाय पी के आ गई थी। फिर भी मुझे घर से आते आते ग्यारह बज गया था, क्योंकि बच्चों में तो टाइम हो ही जाता है और घर में जो भी काम रहता है सारा समेट के आई थी। और सर्दी तो आप लोगों ने देखी ली है कितनी ज़्यादा थी और ऐसा हो ही नहीं सकता कि संक्रांति वाले दिन सर्दी ना पड़े। तो वही मेरी मम्मी बोल रही थी कि इतने दिन से खुला हुआ था मौसम, तकरीबन तीन चार दिन से, और जैसे ही आज संक्रांति आई तो मौसम जो है बिल्कुल दब गया है और सर्दी एकदम बहुत ज़्यादा लग रही थी। और यहाँ पर ये मेरा भाई है तो इसको मम्मी ने सबसे पहले दिए। वैसे तो मम्मी मेरे से बोल रही थी खाने के लिए, लेकिन मुझे लगा कि मेरी सासू माँ भी अभी बैठी हुई हैं और मेरा भाई भी बैठा हुआ है, तो पहले ये लोग खा लें फिर उसके बाद मैं खा लूँगी। और यहाँ पर गाइस हमारे यहाँ संक्रांति जो है बहुत ही स्पेशल तरीके से मनाई जाती है, मतलब मेरे मायके साइड कैसे मनाई जाती है तो मैं वो आपको दिखा देती हूँ कि हमारे यहाँ जो गजक होती है तिल की, वो खिला के संक्रांति मनाई जाती है। हमारे यहाँ लड्डू नहीं खिलाए जाते हैं, इसलिए मेरी मम्मी यहाँ पर सबको खिलाने लग गई थी गजक। वैसे तो ये होता है हमारे यहाँ, मतलब मेरे मायके साइड, कि जो मेरा भाई है, मतलब मेरे जो भी भाई हैं वो बहन को गजक खिलाते हैं, लड्डू हमारे यहाँ नहीं चलते हैं मायके में। लेकिन जब से मेरी शादी इधर हुई है ना, तब से देखा कि भाई यहाँ तो लड्डू चलते हैं, तो फिर जैसा जहाँ होता है वैसा काम करने लगते हैं। और यहाँ पर मैं अपने भाई को खिला रही थी, तो मेरा भाई ऑलरेडी मंगौड़े खा रहा था और देख सकते हैं इसने इतना बड़ा <laughs> नाटक किया, मतलब झूठा करके मुझे खिला रहा था। तो मैंने कहा चल मैं नहीं खाऊंगी ऐसा। <laughs> तो ये मेरे जो भाई छोटे छोटे हैं और बहुत नाटक करते हैं। और यहाँ पर फिर इसने मुझे खिलाई और भाई आशीर्वाद लिया मेरा, क्योंकि मैं हूँ बड़ी इससे, इसलिए। और फिर हम लोगों ने एक दूसरे को खिलाई। <laughs> तो मैं ये बोल रही थी कि मेरे को झूठी खिला दी। <laughs> तो यहाँ पर फिर ये छोटी वाली बहू, मतलब मेरी भाभी भी बोल सकते हैं, तो ये छोटी वाली भाभी लेके आ रही थी चाय। तो फिर मम्मी ने कहा कि पहले सब लोग खा लो। तो यहाँ पर मम्मी ने बहू को खिलाई और बहू ने मम्मी को खिलाई, तो एक दूसरे ने, आप देख सकते हैं, बड़े प्यार से एक दूसरे को खिलाई। और हमारे यहाँ ऐसे ही चलता है और बहुत अच्छा लगता है भाई, जैसे सब लोग लड्डू खिलाते हैं, हम लोग गजक खिलाते हैं, तो जो जिसके यहाँ जैसा चलता है वो वैसे ही करता है। और यहाँ पर फिर भाभी ने मुझे भी खिला दी थी और मैंने भाभी को खिला दी थी। और बात की जाए आशीर्वादों की गाइस, तो भाई पैर तो आज ऐसे छुए जा रहे थे कि क्या बताएं, क्योंकि जो भी कुछ खिला रहे थे तो पैर ज़्यादा छुए जा रहे थे। <laughs> और फिर उसके बाद यहाँ पे बन के आ गई थी फिर चाय। तो यहाँ चाय हम सभी लोगों के लिए आ गई थी और इनकी गाड़ी घोड़ा स्टार्ट हो गए थे। और जब चाय गर्मा गर्म आई तो फिर हम सब लोगों ने भाई एक एक कप चाय पी, क्योंकि सर्दियों में सबसे पहले आप कहीं भी चले जाओ, आपको मिलेगी चाय। कोल्ड ड्रिंक तो मिल नहीं सकती और ज़ाहिर सी बात है कि इतनी सर्दी में कोई कोल्ड ड्रिंक पीना पसंद ही नहीं करेगा। और यहाँ पर जब मैंने चाय पी तो बहुत अच्छा लग रहा था क्योंकि सर्दी बहुत ज़्यादा थी तो चाय जितनी बार चल जाए उतना ही सही है। भाई मुझे चाय पसंद है इसलिए आ, मेरा जो ब्लॉग है वो चाय के बिना तो कंप्लीट होता ही नहीं है, आप लोगों ने देखा होगा। चाहे मैं अपने मायके आऊँ, चाहे मैं अपने घर पे रहूँ, मैं चाय पीती हूँ तो आप लोगों को दिखाई देती हूँ। <laughs> तो यहाँ पर बढ़िया गर्मा गर्म मैं और मेरी जो सासू माँ है, हम दोनों बैठ के पी रहे थे आराम से चाय। और आप देख सकते हैं कि जब हम लोग पी रहे थे तो इसको भी पीनी थी, ये है मेरा छोटा वाला बेटा, इसको भी पीनी थी चाय और बड़े स्वाद से और कफ़ी में पीनी थी और बड़े मज़े से पी रहा था। सही में मुझे तो ऐसा लग रहा था कि कहीं गिरा ना दे और या फैला देगा तो फिर कपड़े सारे ख़राब हो जाएँगे। पर इनको क्या मतलब है कपड़े ख़राब होने से, इनको तो अपनी मस्ती में चाय पीनी थी तो ये चाय पी रहा था बढ़िया मस्ती से। और फिर उसके बाद आप देख सकते हैं कि गर्मा गर्म मंगौड़े आ गए थे चटनी के साथ और मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी खाने के लिए। और आज तो गाइस मैंने इतना खाया होगा कि मैं बता नहीं सकती हूँ। अभी तो ये शुरुआत है, आप आगे आगे देखेंगे कि मैंने कितना सारा खाया और इन लोगों ने मेरे को ज़बरदस्ती खिलाया। मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं पहली बार अपने मायके आई हूँ जो मुझे इतने प्यार से इतना सारा खिलाया जा रहा है। वैसे तो मैं जब भी आती हूँ ना तो ये लोग मेरे खाने पीने का बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं, मेरी भाभियाँ, मेरी मम्मी। और यहाँ पर जब ये मंगौड़े खाए ना गाइस तो सीरियसली बहुत ज़्यादा टेस्टी बने थे। और खाने के बाद मुझे एकदम लगी सर्दी और मुझे पता चला कि धूप निकल आई है तो मैं जल्दी से फटाक से आ गई थी छत पर, क्योंकि मेरी सासू माँ पहले ही यहाँ पर थी तो उन्होंने बताया धूप निकल आई है और मेरा बच्चा भी आ गया था। तो फिर मैं आ गई थी छत पे और क्योंकि खाने के बाद होता है ना कि बहुत सर्दी लगने लगती है, मुझे तो लगने लगती है इसलिए। और जम के मंगौड़े खाए और फिर आ गए छत पे और फिर आ गई मेरी मम्मी भी धूप लेने के लिए। और मम्मी के घर पे भी बहुत सारे पेड़ पौधे लगे हुए हैं और अच्छे अच्छे लगे हुए हैं तो मम्मी उन्हीं के बारे में बताने लग गई थी और मुझे बहुत अच्छा लगता है जब इस प्रकार से पेड़ पौधे लगे होते हैं क्योंकि हमारे यहाँ भी लगे हुए हैं। फिर उसके बाद भाभी भी आ गई थी छत पे बढ़िया धूप लेने के लिए। हम लोग थोड़ी देर यहाँ पर धूप में बैठे और मैंने सुबह बाल धोए थे तो वो सारे गीले थे और बिल्कुल सूखे नहीं थे तो मैंने कहा चलो अब धूप निकल आई है तो इनको थोड़ा सा बालों को खोल के सुखा लेती हूँ। क्योंकि जब तक बाल गीले होते हैं ना तो सर्दी तो जाती ही नहीं है। जब बाल सूख जाते हैं तभी ऐसा लगता है कि चलो थोड़ा सा अच्छा लग रहा है। फिर उसके बाद छत पे ही मेरे हस्बैंड आ गए थे तो यहाँ पर उनके लिए भी गर्मा गर्म बन के आ गए थे मंगौड़े।
और चाय, क्योंकि जब हम लोग मम्मी के घर पे आए तो मेरे हस्बैंड जो है वो नाइट में ड्यूटी चले गए थे तो वो घर पे थे नहीं, पर मैंने फ़ोन करके उनको बता दिया था। तो इसलिए फिर वो आ गए थे जैसे ही ड्यूटी से तो वो घर पे आ गए थे मतलब मम्मी के घर पे आ गए थे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं फिर मम्मी ऊपर ही छत पे ले आई थी लड्डू सबको खाने के लिए। तो संक्रांति जो है वो सिर्फ़ खाने खाने में जा रही थी, दिन भर ऐसा लग रहा था कि खा मतलब खाना ख़त्म ही नहीं हो रहा हो। फिर जैसे ही लड्डू सबने खाए उसके बाद आप देख सकते हैं कि बनी खिचड़ी। और खिचड़ी हम लोगों के यहाँ मतलब वैसे तो नॉर्मल वे में ही बनती है, लेकिन ज़्यादा किसी को सादा खिचड़ी पसंद नहीं आती है। तो हम लोगों ने इसी में दाल मिक्स करके एक तौर से तहेरी टाइप से बना ली थी खिचड़ी और नीचे भाई को और मेरे हस्बैंड को दे दी थी हम लोगों ने खाने के लिए और ऊपर हम सब लोग आ गए थे छत पे बढ़िया धूप में खाने के लिए। और वाकई में सर्दी में धूप में बैठ के खाओ ना तो बहुत अच्छा लगता है, बहुत मज़ा आता है। तो यहाँ पर फिर मैं भी बैठ गई थी और हम लोगों ने छत पे ही आराम से बैठ के खाया। और आप लोग भी देख रहे होंगे कि सिर्फ़ खाने के अलावा तो आज कोई बात हो ही नहीं रही थी और मैं यही बोल रही थी कि पता नहीं आज तुम मेरा क्या होने वाला है। <laughs> फिर उसके बाद हो गई थी गए शाम, हमने थोड़ी देर किया आराम, घंटे दो घंटे, और फिर से बहू ने बना ली थी चाय सबके लिए। और जब मैं छत से नीचे आई तो मैंने देखा कि बहू ने सबके लिए बनाई है चाय और यहाँ पर मेरे हस्बैंड जो हैं वो सो रहे थे और मेरा बेटा जो है वो सो रहा था। बस सासू माँ उठ गई थी, मेरी मम्मी उठ गई थी, मैं उठ गई थी। तो बढ़िया आराम से आप देख सकते हैं बाप बेटे सो रहे हैं और इनको कोई भी फ़िक्र नहीं है कि कितना समय हो गया है। जब मैंने इनको उठाया कि चाय पी लो, तब जाके ये उठे हैं और समथिंग ऐसे ही बच गया होगा हम लोगों को पाँच या साढ़े पाँच और मैंने भी फिर यहाँ पर गर्मा गर्म फिर से पी चाय। तो गाइस फिर उसके बाद हो गई थी शाम और यहाँ पर बन गया था खाने में आप देख सकते हैं मटर पनीर और पूड़ियाँ। तो गाइस आज जो हालत थी मेरी वो खा खा के बिल्कुल ऐसे ही लग रहा था कि ख़राब होने <laughs> वाली है। मतलब इतना प्यार देख के इन लोगों का मेरे से रहा नहीं जा रहा था। <laughs> और वाकई में देखो भाई मेरे जो मायके वाले हैं वो वाकई में मेरे से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और आप लोगों ने इनके खिलाने में मेरा प्यार देख लिया होगा। और मैं जब भी आती हूँ इसी प्रकार से इनका जो प्यार है वो झलकता ही रहता है हमेशा। और यहाँ पर जैसे ही खाना बना तो फिर खाना लगा दिया गया है सबके लिए। और यहाँ पर मेरी जो सासू माँ है और मेरे हस्बैंड उनके लिए खाना लगा दिया गया था, क्योंकि भाई चला गया था मेरा ड्यूटी तो हम ही लोग थे यहाँ पर खाना खाने के लिए। और फिर उसके बाद जब मेरे हस्बैंड ने मेरी सासू माँ ने खाना खा लिया, फिर हम लोगों ने यहाँ पर आराम से तीनों लोगों ने बैठ के खाया खाना। मेरी मम्मी है, मेरी भाभी है, मैं खुद हूँ। और समय जो है वो गाइस रात ही हो गई थी तो नौ तो बज ही गया था, मुझे जाना था अपने घर। क्योंकि मैं रुकने के पर्पज़ से बिल्कुल भी नहीं आई थी। मैंने पहले ही बोल दिया था कि मैं आ रही हूँ, लेकिन मैं शाम को अपने घर वापस आ जाऊँगी। तो फिर मम्मी ने बोल दिया था कि ठीक है। तो इसलिए गाइस फिर मैं बहुत ज़्यादा जल्दी जल्दी मचाने लग गई थी और उसके बाद यहाँ पर मेरी मम्मी ने विदाई में हम लोगों को त्यौहार की वजह से सबको दिए थे एक एक जोड़ी कपड़े। मतलब मेरी सास को मुझे सूट दिया था, मेरे हस्बैंड को कपड़े दिए थे और हमारी विदाई कर दी थी। तो गाइस मैं इसी के साथ करूँगी अपने ब्लॉग का एंड। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल से जुड़े रहिएगा। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye, love you all guys.